विद्यार्थी मित्र हो नमस्कार. मी L.D.Dhage आमच्या इनोव्हेटिव्ह पब्लिकेशनच्या डिजिटल प्लॅटफॉर्मवर आपले हार्दिक हार्दिक स्वागत करतो. विद्यार्थी मित्र हो, आपणास माहीतच आहे की सध्या आपण MCQची टॉपिक निहाय व्हिडिओ सिरीज पाहत आहोत. मागील व्हिडिओमध्ये आपण युनिट क्रमांक 3 आलाई ट्रेड यावरील काही महत्त्वपूर्ण MCQs पाहिले. पुन्हा एकदा आज आपणासमोर आमच्या पब्लिकेशनचे लेक्चरर शेख हैदर सर घेऊन आले आहेत आपले चौथे unit conductors, insulators, joints, soldering व UG CABLE यावरील काही महत्त्वपूर्ण MCQs. विद्यार्थी मित्र हो, हा व्हिडिओ आवडल्यास लाईक करा, शेअर करा व आमच्या ivvponline या youtube चॅनलला सबस्क्राईब करा. त्याचबरोबर बेल आयकॉनमधील ऑल नोटिफिकेशनला क्लिक करण्यास विसरू नका. चला तर मग पाहूयात आपले चौथे unit conductors, insulators, joints, soldering व UG CABLE यावरील MCQs.
नमस्कार दोस्तों, मैं शेख हैदर हमारे इनोवेटिव पब्लिकेशन के इस डिजिटल प्लेटफॉर्म पे आपका स्वागत करता हूं। आज हम unit number 4 conductor, insulators, joints, soldering and underground cable इस टॉपिक के ऊपर प्रतियोगिता एग्जाम में पूछे जाने वाले कुछ MCQs देखने वाले हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो पहला सवाल है, what is the possible range to measure the size of the wire in standard wire gauge SWG? यानी स्टैंडर्ड वायर गेज से हम मैक्सिमम पॉसिबल रेंज यानी कौन सी श्रेणी तक हम वायर की साइज मेजर कर सकते हैं। ऑप्शन नंबर ए है 0 से 36, ऑप्शन नंबर बी है 0 से 42, ऑप्शन नंबर सी है 0 से 38 और ऑप्शन नंबर डी है 0 से 44। अब हम जब भी किसी भी वायर की अगर साइज मेजर करना है तो हम उसकी साइज स्टैंडर्ड वायर गेज यानी SWG में हम मेजर करते हैं। स्टैंडर्ड वायर गेज एक डिवाइस का नाम है जिसके अंदर हम वायर की साइज मेजर करते हैं। उसमें अलग-अलग त-, तरीके के होल्स यानी खांचे होते हैं जिसके अंदर हम वायर को इंसर्ट करते हैं और उसके हिसाब से उसके वायर के हम क्या करते हैं, साइज डिसाइड करते हैं। अब जब स्टैंडर्ड वायर गेज होता है उसमें मैक्सिमम पॉसिबल जो रेंज है वो 0 से 36 नंबर तक, 0 से 36। अब जो 0 जो साइज है वो नंबर छोटा है, लेकिन यहाँ पर जो वायर की साइज होंगी वो बड़ी साइज होंगी, और 36 जो नंबर है वो बड़ा नंबर है, लेकिन अगर 36 वायर के अगर कुछ किसी खांचे में अगर वायर बैठता है और वो 36 नंबर अगर SWG अगर वायर की साइज है तो वायर वो सबसे छोटी साइज का वायर होगा। यानी SWG standard wire gauge में जितना बड़ा नंबर उतना वायर की साइज छोटी, जितना स्टैंडर्ड वायर, स्टैंडर्ड वायर गेज का नंबर छोटा उतनी वायर की साइज बड़ी होगी।
अब यहाँ पर हमको मैक्सिमम पॉसिबल रेंज जो पूछा थे तो वहां पर मैक्सिमम पॉसिबल जो रेंज है वायर की वो क्या हुआ, 0 से 36, यानी ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अगला सवाल है which method of cable laying is suitable for congested area, यानी कंजेस्टेड एरिया यानी जहां पर बहुत ज्यादा गर्दी है, ऐसे जगह पर हम अंडरग्राउंड केबल डालने की कौन सी मेथड का इस्तेमाल करेंगे। ऑप्शन नंबर ए है racks in air, option number B है duct in ground, option number C है along buildings, option number D है डक्ट पाइप्स। अब हम जब भी अगर जहां पर ऐसा एरिया है जहां पर बहुत सारी गर्दी है, यहाँ पे बहुत सारे घर तो है, बिल्डिंग्स है, जहाँ पे जो हमारे पास अवेलेबिलिटी ऑफ स्पेस यानी स्पेस जो जगह है वो अच्छे से हमारे पास ज़्यादा ज़्यादा यानी बड़े अमाउंट में और फिर ज़्यादातर स्पेस अवेलेबल नहीं है। अब कंजेस्टेड एरिया है, अब ऐसे जगह पे अगर हमको अंडरग्राउंड केबल अगर डालना है तो हम वहाँ पर क्या करेंगे, डक्ट पाइप के साथ डालेंगे। डक्ट पाइप में क्या होगा कि एक डक्ट बनाएंगे जैसा पाइप रहेगा और उसके अंदर से हम क्या करेंगे, केबल डालेंगे। तो यहाँ पर जब भी हम अगर कंजेस्टेड एरिया में अगर अंडरग्राउंड केबल करेंगे तो वहां पर हम डक्ट पाइप्स का इस्तेमाल करेंगे। यानी इस क्वेश्चन का सही आंसर हुआ option number D duct pipes. अगला सवाल है which insulating material is use as a hot pouring compound for making joints in underground cable, यानी कौन से कंपाउंड का इस्तेमाल करके हम JOINTS पर गर्म कंपाउंड डालकर उसे इंसुलेशन प्रोवाइड करते हैं। ऑप्शन नंबर ए है bituminous compound, option number B है cast resin compound, option number C है पॉलीमाइन हार्डन, ऑप्शन नंबर डी है इपॉक्सी कास्ट रेजिन कंपाउंड। अब हम जब भी किसी अंडरग्राउंड केबल को ज्वाइन करते हैं तो उसके ऊपर इंसुलेशन प्रोवाइड करने के लिए हम क्या करते हैं, अब बिटुमिनस कंपाउंड का इस्तेमाल करते हैं। बिटुमिनस कंपाउंड जैसे एग्जांपल के तौर पे हम सबसे डामर, डामर को क्या करेंगे, हम हिट करेंगे, गर्म करेंगे। गर्म करने के बाद में क्या करते हैं, हम उसके ऊपर क्या करते हैं, JOINTS के ऊपर क्या करते हैं, प्योर करते हैं, उसके ऊपर डाल देते हैं। अब उसके ऊपर डालने के बाद में थोड़ी देर से वो क्या होगा, हार्ड हो जाएगा और एज ए इंसुलेशन बोल के काम करेगा। अब जब भी अगर हम किसी कंपाउंड का अगर इस्तेमाल करें तो कंपाउंड कौन होगा, बिटुमिनस कंपाउंड, यानी ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अगला सवाल है what is the advantage of standard conductor over solid conductor, यानी स्टैंडर्ड CONDUCTOR का सॉलिड CONDUCTOR के ऊपर कौन सा फायदा, कौन सा एडवांटेज है। ऑप्शन नंबर ए है cost in less, option number B है less voltage drop, option number C है मोर फ्लेक्सिबल और ऑप्शन नंबर डी है मोर इंसुलेशन रेजिस्टेंस। अब अगर हम किसी सॉलिड CONDUCTOR की अगर बात करें, सॉलिड CONDUCTOR में क्या होगा, एक सिंगल स्टैंड रहेगा, और जहां अगर स्टैंडर्ड CONDUCTOR है तो स्टैंडर्ड CONDUCTOR में क्या होगा, एक से ज्यादा स्टैंड रहेंगे, मतलब उसके अंदर जो कोर CONDUCTOR की कोर रहेगा वो एक से ज्यादा रहेंगे।
अगर ज्यादा CONDUCTOR का अगर हम इस्तेमाल करेंगे, ज्यादा एक से ज्यादा लेयर का इस्तेमाल करेंगे या फिर एक से ज्यादा स्ट्रैंड का इस्तेमाल करेंगे, तो जितने ज्यादा नंबर ऑफ स्ट्रैंड मतलब क्या होगा, बंडल हो जाएगा। क्या होगा, एक ऐसे बहुत सारे छोटे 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 सॉलिड CONDUCTOR का क्या करें, एक बंडल बनेंगे, जिसको हम क्या करेंगे, स्ट्रैंडेड, मतलब अलग अलग स्ट्रैंड का एक बंडल बन गया। अब ये जो स्ट्रैंड है इसका स्ट्रेंथ क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, और इसकी फ्लेक्सिबिलिटी भी क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। यानी सॉलिड CONDUCTOR मतलब क्या है, सिंगल स्ट्रैंड, एक सिंगल स्ट्रैंड है, इसके टूटने के, ब्रेक होने के चांसेस ज्यादा है क्योंकि इसकी फ्लेक्सिबिलिटी बहुत कम होगी as compare to standard conductor. अब स्टैंडर्ड CONDUCTOR में क्या है, ऐसे एक, कई, वो कई सारे क्या है, स्टैंड रहेंगे, मल्टी स्टैंड, एक से ज्यादा स्टैंड, उसके वजह से क्या हुआ, उसकी फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ जाएगी। यानी यहाँ पर एक मेयर, मेजर जो है, मेजर एडवांटेज क्या है, सॉलिड CONDUCTOR के ऊपर स्टैंडर्ड CONDUCTOR का मोर फ्लेक्सिबल। यानी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा more flexible, option number C. अगला सवाल है, what happened to the voltmeter if it is connected as a ammeter. अगर हम वोल्ट मीटर को अगर एमीटर की तरह अगर इस्तेमाल करेंगे तो क्या होगा? Option number A meter burnout, option number B more deflection, option number C low reading, option number D overshoot deflection. अब अगर किसी भी वोल्ट मीटर को हम एज ए एमीटर बोल के अगर इस्तेमाल करेंगे तो क्या होगा? अब जो एमीटर है वो हम क्या करते हैं, ऑलवेज कनेक्टेड इन सीरीज, यानी कैसा कनेक्ट करते हैं, लोड के सीरीज के सीरीज में, यानी जिसी भी, जिसी भी लोड का या जिसी भी सर्किट का अगर हमको करंट मेजर करना है तो एमीटर हम कनेक्ट करते हैं सीरीज में, और उसका जो इंटरनल रेजिस्टेंस रहता है किसका, एमीटर का, उसकी वैल्यू रहती बहुत कम, very small, it can be negligible, हम जिसको निगलेक्ट भी कर सकते हैं, नजरअंदाज भी कर सकते हैं, इतनी स्मॉल अमाउंट, स्मॉलर अमाउंट में क्या होगा, उसका इंटरनल रेजिस्टेंस होगा। लेकिन अगर वही बात करें हम किसकी, वोल्ट मीटर की, अब वोल्ट मीटर का जो इंटरनल रेजिस्टेंस है, सपोज क्या है, इसका खुद का जो इंटरनल रेजिस्टेंस है वो उसकी वैल्यू क्या है, बहुत ज्यादा है, मतलब क्या, ऑलमोस्ट अगर हम आइडियल कंडीशन अगर कंसीडर करें तो क्या हुआ, इनफाइनाइट, क्या हुआ, इनफाइनाइट, बट प्रैक्टिकल ऐसा पॉसिबल नहीं, तो क्या करना, वेरी हाई, क्या हुआ, वेरी हाई, बहुत ज्यादा। अब यहाँ पर सपोज वोल्ट मीटर है, अब हमने क्या करें, इसको सीरीज में कनेक्ट कर दे किसी लोड के साथ में। अगर मैंने यहाँ पर सपोज फॉर एग्जांपल यहाँ पर कोई लोड है, अरे लोड के क्या कनेक्ट कर दिया हमने सीरीज में, जैसा एमीटर कनेक्ट करते हैं हम सीरीज में, वैसा हमने क्या करें, वोल्ट मीटर सीरीज में कनेक्ट करें। अब क्या होगा कि जो भी है आपका वोल्टेज है, सपोज ये दो पॉइंट का जो वोल्टेज है, वोल्टेज भी ये मैक्सी, जब भी यहाँ से करंट फ्लो होगा तो मैक्सिमम वोल्टेज ड्रॉप यहाँ पे आई इंटू आर वैल्यू क्या होगी, बहुत ज्यादा ड्रॉप हो जाएगी। उसकी वजह से क्या होगा कि मे बी ये वोल्ट मीटर रीड करेगा या ना करेगा, वो पॉसिबिलिटी क्या होगा, बहुत कम अमाउंट में क्या करेंगे, डिफ्लेक्ट करेंगे, वेरी स्मॉल, क्योंकि मैक्सिमम वोल्टेज ड्रॉप यहाँ पर हो जाएगा, क्योंकि उसका खुद का इंटरनल रेजिस्टेंस उतनी ज्यादा अमाउंट में है। तो जब भी अगर हम गलती से बोलो या फिर किसी पर्पसली अगर वोल्ट मीटर को हम एज ए एमीटर अगर कनेक्ट करेंगे तो वो लो रीडिंग बताएगा। क्या बताएगा, लो रीडिंग, क्योंकि आप उसका खुद का जो इंटरनल रेजिस्टेंस की वैल्यू क्या है, बहुत ज्यादा है। यानी इस क्वेश्चन का सही आंसर हुआ option number C, low reading.
अगला सवाल है what is the name of wire joint. यहाँ पर फिगर में दिए वाले वायर जॉइंट का नाम क्या है? Option number A knotted tap joint, option number B aerial tap joint, option number C duplex cross tap joint, option number D है डबल क्रॉस टैप जॉइंट। अब यहाँ पे हमको जो इमेज में जो एक इमेज दिया गया है, यहाँ पे एक जॉइंट करे, तो ये जॉइंट कौन सा टाइप का है, उस जॉइंट का हमको नाम बताना है। अब यहाँ पर हमको जो इमेज दी गई है, ये इमेज का हमको क्या बताना है, नाम बताना है कि ये कौन से टाइप का क्या है, जॉइंट है। अब ये जो जॉइंट है, ये जॉइंट है कौन सा, नॉट, कौन सा नॉट, यानी गांठ के क्या करें हमने दो CONDUCTOR को क्या करें, एक तरह से क्या करें, गांठ बांध दिए, तो उसको क्या बोलेंगे हम, नॉटेड टाइप। तो ऑप्शन नंबर ए जो है इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा नॉटेड टाइप। अगला सवाल है what is the unit for quantity of electricity, यानी इलेक्ट्रिसिटी की जो प्रमाण है उसका एकक क्या है, हमको ये बताना है। ऑप्शन नंबर ए है कुलम, ऑप्शन नंबर बी है ओहम, ऑप्शन नंबर बी है मो, ऑप्शन नंबर सी है volt per second, option number D है एम्पियर पर सेकंड। अब जो इलेक्ट्रिकल क्वांटिटी है, इलेक्ट्रिकल क्वांटिटी क्या है, चार्ज, क्या होता है, चार्ज। अब चार्ज का जो यूनिट हमको बताना है, जो चार्ज है तो चार्ज का यूनिट क्या है, कूलम। चार्ज का यूनिट क्या है, कूलम। तो इस वजह से इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए कूलम। अगला सवाल है which is the example for coarse axis current protection, यानी कोर्स एक्सिस प्रोटेक्शन का एग्जाम्पल क्या है। Option number A rewirable type fuse unit, option number B है एमसीसीबी, ऑप्शन नंबर सी है HRC fuse, option number D है एमसीबी। अब जब कोर्स एक्सिस जो प्रोटेक्शन रहता है, कोर्स एक्सिस प्रोटेक्शन में क्या होता है, जो भी रेटेड करंट है, रेटेड करंट से क्या होता है 1.5 टाइम्स क्या होता है, ज़्यादा करंट जाने के बाद में 4 घंटे तक भी अगर करंट फ्लो नहीं हो रहा है तब ये क्या करेगा, उसको प्रोटेक्ट नहीं करेगा। अब यहाँ पर जो कोर्स एक्सिस प्रोटेक्शन में क्या होता है, रेटेड करंट से कितना 1.5 टाइम्स क्या होता है करंट ज़्यादा फ्लो होता है। अब इसकी, इससे प्रोटेक्ट करने के लिए यहाँ पर एग्जाम्पल जो दिया है H R C type fuse, M C C B fuse और एच आर सी फ्यूज और रिवायरेबल फ्यूज। अब इनमें से इसका कोर्स एक्सिस प्रोटेक्शन का एग्जाम्पल क्या है ये हमको बताना है। जो रिवायरेबल टाइप जो फ्यूज है, तो ये रिवायरेबल टाइप फ्यूज किसका एग्जाम्पल है, कोर्स एक्सिस करंट प्रोटेक्शन का। इस वजह से इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number A rewirable type fuse unit. अगला सवाल है what is the full form of XLPE cable. XLPE cable का पूर्ण नाम क्या है और फुल फॉर्म क्या है ये हमको बताना है। ऑप्शन नंबर ए है cross link polyethylene, option number B है cross link polyethylene, option number C है एक्सी लाइन फेज अर्थिंग, ऑप्शन नंबर डी है excess length paper and ebonite. अब यहाँ पर जो XLPE केबल है इसका फुल फॉर्म जो होता है क्रॉस लिंक पॉलीइथिलीन। क्या होता है? क्रॉस लिंक पॉलीइथिलीन। इस वजह से इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number B cross link polyethylene. अगला सवाल है what is the cause for cold solder defect in soldering. यानी SOLDERING में जो कोल्ड इफेक्ट है इस दोष का मुख्य कारण क्या है? Option number A excess heating, option number B है high wattage soldering iron, option number C है incorrect use of solder, option number D है इनसफिशिएंट हीटिंग। अब जो कोल्ड SOLDERING जो इफेक्ट है, कोल्ड SOLDERING डिफेक्ट यानी दोष है, इसकी मुख्य और मेन वजह जो है वो है इनसफिशिएंट हीटिंग। अगर प्रॉपर टेम्परेचर पे हम उसको हीट नहीं करेंगे तो क्या होगा, वो कोल्ड होने के चांसेस यानी ड्राई होने के चांसेस ज्यादा रहते हैं। इस वजह से जो दोष है यानी कौन सा फॉल्ट बता रहे हैं हम, कोल्ड इफेक्ट ऑफ SOLDERING. तो SOLDERING में कोल्ड इफेक्ट होना ये, ये क्या किसकी वजह से होता है, इनप्रॉपर टेम्परेचर और इनसफिशिएंट हीटिंग। अगर सही तरह से हम उसको हीट नहीं करेंगे, गर्म नहीं करेंगे अच्छी तरह से, तो वहां पर ये दोष दिखने मिलेगा हमको। यानी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number D insufficient heating. अगला सवाल है how many electrons are there in the valence shells of copper atom. Copper atom के लास्ट सेल यानी वैलेंस शेल के इलेक्ट्रॉन्स की संख्या क्या होगी? Option number A 8, option number B 2, option number C 1, option number D 18। अब जो वैलेंस शेल है, वैलेंस शेल मतलब लास्ट सेल, आखिरी सेल में जो कॉपर के एटम है इसकी संख्या हमको बताना है, ठीक है। अब जो इलेक्-, इलेक्ट्रॉन्स की संख्या बताना, किसकी संख्या बताना है, इलेक्ट्रॉन्स की। अब जो एटॉमिक स्ट्रक्चर है तो कॉपर है, तो कॉपर का जो एटॉमिक वेट है कितना है, 29, कितना है, 29। अब हम इसके जो सेल है, ये हर सेल के अंदर कितने इलेक्ट्रॉन्स है, इस हर, हर सेल के अंदर कितने इलेक्ट्रॉन्स है ये हमको अगर बताना है तो अब कैसे फाइंड करेंगे यहाँ पर 2 to the power n square. अब अगर यहाँ पर एन का मतलब क्या होता है, number of shell, number of shell. अब अगर फर्स्ट सेल की अगर बात कर रहे हैं हम तो फर्स्ट सेल मतलब अगर 2 टू द पावर एन मतलब क्या कितना होगा, फर्स्ट, तो इसका square is equal to two, one का स्क्वायर कितना, वन, वन मल्टीप्लाई बाय टू यानी 2। तो पहले जो सेल है फर्स्ट सेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स आ गए, 2। अब सेकंड इलेक्ट्रॉन, सेकंड सेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स है ये बताना है हमको, तो क्या हो जाएगा two to two number cell कितना, सेकंड सेल का 2, इसका स्क्वायर, तो कितना हो जाएगा 2 टू द पावर 2 मतलब कितना हो रहा है 4, 4 इंटू 2 8। तो अब यहाँ पर जो सेकंड सेल है, सेकंड सेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स आ जाएंगे, 8 इलेक्ट्रॉन्स।
ठीक है। अब अगर सपोज एक आठ इलेक्ट्रॉन्स हो गए, अब उसके बाद में अगर हम थर्ड सेल की अगर बात करें तो थर्ड सेल में कितना होगा, टू, मतलब थर्ड सेल इसका स्क्वायर इज इक्वल टू कितना होगा, थ्री का स्क्वायर कितना होगा, नाइन, नाइन मल्टीप्लाई बाय टू कितना होगा, एटीन। अब यहाँ पर देखो दो और आठ दस, दस और आठ अट्ठाईस, मतलब ट्वेंटी एट तो इलेक्ट्रॉन्स हो गए। अब टोटल आइटम वेट कितना है, ट्वेंटी नाइन, बचा कितना एक, तो जो लास्ट सेल अगर आएगा आखिरी सेल, आखिरी सेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स की संख्या हो गई हमारी, बचे हुआ एक। तो यहाँ पर जो इलेक्ट जो हमारा क्या है, कॉपर है, कॉपर का जो लास्ट सेल में वैलेंस शेल में जो इलेक्ट्रॉन्स की संख्या हो जाएंगी वो हो जाएंगी वन। इस वजह से इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी वन। अगला सवाल है what is the unit of insulation resistance. Insulation resistance का एकक क्या है, यानी इंसुलेशन रेजिस्टेंस का यूनिट हमको बताना है। Option number A ohm, option number B kilo ohm, option number C mega ohm, option number D milli ohm. अब इंसुलेशन जो रेजिस्टेंस है वो इंसुलेशन रेजिस्टेंस की वैल्यू बहुत ज्यादा रहती है, क्या रहती है, बहुत ज्यादा रहती है, वेरी हाई अमाउंट। इसलिए हम उसको क्या करते हैं, मेगा ओहम में क्या करते हैं, डिफाइन करते हैं और मेजर करते हैं जनरली। तो इस वजह से जो इंसुलेशन रेजिस्टेंस का जो यूनिट होगा वो होगा मेगा ओहम। इस वजह से इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number C mega ohm. अगला सवाल है what is the name of the part mark as a X in the underground cable. जो अंडरग्राउंड केबल का इमेज है इसके अंदर हमने क्या करें, एक एक्स मार्कर है, उस एक्स मार्क का हमको क्या करने का है, आइडेंटिफाई करना है कि कौन सा पार्ट है। अब ये एक्स मार्क जो करे, जो एक्स उसका जो यहाँ पर है ये वाला, तो ये वाला पार्ट कौन सा है और इस पार्ट का नाम हमको बताना है। ऑप्शन नंबर ए है आर्मोरिंग, ऑप्शन नंबर दो है, ऑप्शन नंबर बी है बीडिंग, ऑप्शन नंबर सी है lead sheet, option number D है पेपर इंसुलेशन। अब यहाँ पे सबसे पहला जो पार्ट रहता है, पार्ट हमारा कौन सा है यहाँ पे, यहाँ पे रहेगा केबल, केबल के बाद कोर, कोर या हमारा पहला पार्ट क्या हुआ कोर, कोर के ऊपर क्या करते हैं हम पेपर इंसुलेशन, पेपर इंसुलेशन के बाद में क्या यहाँ पे लीड शीट, लीड शीट के बाद में हमने यहाँ पर देखो ये जो ये मार्कर है, जो एक्स मार्कर है, इस पार्ट को, पार्ट को क्या बोलते हैं हम बीडिंग, क्या बोलते हैं हम बीडिंग। और जब बीडिंग है तो ये बीडिंग बनता हमारा फैब्रिक मटेरियल से, कैसे बनता है फैब्रिक मटेरियल से, जैसा फॉर एग्जांपल के तौर पर जूट, कॉटन, हेसिन टेप। और इस वजह से यहाँ पे जो आर्मोर करें हमने, यहाँ पे जो आर्मोरिंग है, ये आर्मोरिंग को क्या करते हैं हम मैकेनिकल प्रोटेक्शन देने के लिए, ताकि इसके ऊपर जो भी वाइब्रेशन वगैरह जो भी क्रिएट होगा उसकी वजह से जो आर्मोर है सामने, सामने उसके फर्स्ट उसके पहला लेयर जो आर्मोरिंग है वो आर्मोरिंग को कंप्लीटली पूरी तरह से मैकेनिकल प्रोटेक्शन देने का काम ये बीडिंग करता है। इसलिए यहाँ पर जो मार्क कर वाला जो सेक्शन है, ये सेक्शन का नाम क्या है, बीडिंग। क्या है, बीडिंग। अब यहाँ पर बीडिंग का देख रहा हूँ ऑप्शन नंबर बी में, इस वजह से इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा बीडिंग।
अगला सवाल है, what is the name of the part mark as X in underground cable. अब यहाँ पर और एक इमेज दी गई है, ये इमेज के अंदर का किसका इमेज है, अंडरग्राउंड केबल का इमेज है। इसके अंदर जो एक्स मार्क जो करेला हमने, जो क्रॉस ये मार्क करेला है, इस पार्ट का हमको नाम बताना है। इस पार्ट का मतलब पर्टिकुलर कौन सा है, इस पार्ट का नाम बताना है पर्टिकुलर, ये इतने पार्ट का हमको क्या करना है, नाम बताना है क्या है। अब सबसे पहले क्या हमारे पास है, कोर है। कोर के बाद क्या है, पेपर इंसुलेशन। पेपर इंसुलेशन के ऊपर जो वाला जो पार्ट है, ये वाला पार्ट, इस पार्ट को हम बोलते हैं लीड शीथ। क्या बोलते हैं हम इसको, लीड शीथ। अब इसका जो प्रॉपर जो इस्तेमाल है, ये जो लीड शीथ है, ये जो ये वाला जो लीड शीथ वाला पार्ट है, इस लीड शीट का जो का मेन पर्पस है, मेन पर्पस क्या है, ये सामने जो इंसुलेशन है, कौन सा, उसके पहला जो लेयर किसका, इंसुलेशन का, इस इंसुलेट, इंसुलेटिंग लेयर को मॉइस्चर से प्रोटेक्ट करना, कहाँ से, मॉइस्चर से, और जो भी अंडरग्राउंड केबल के अंदर, ज़मीन के अंदर के जो केमिकल रिएक्शन है उससे बचाने के लिए, और मॉइस्चर मेन पर्पस क्या है, मॉइस्चर से बचाने के लिए ये लीड शीट का इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ पर जो मार्क कर रहा है ये एक सेक्शन है, ये सेक्शन, इसको क्या बोलेंगे हम, लीड शीट। लीड शीट कहाँ पर देख रहा हूँ, ऑप्शन नंबर ए। इस वजह से इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number A, lead sheath. अगला सवाल है, what is the name of joint. अब यहाँ पे दिया वाला जो जॉइंट है, जॉइंट का नाम हमको बताना है। ऑप्शन नंबर है scaffold joint, option number B है married joint, option number C है western union joint, option number D है ब्रिटानिया स्ट्रेंथ जॉइंट। अब ये जो इमेज है, ये इमेज है, ये इमेज का हमको नाम बताना है। और नॉर्मली ये जो ना, ये इमेज है, ये किसका, ये दो केबल हमने ज्वाइंट कर है और ये केबल का नाम है मैरिड जॉइंट। क्या नाम है इसका, मैरिड जॉइंट। ये वजह से इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा मैरिड जॉइंट का, आप देख रहे हैं हमको ऑप्शन नंबर बी। तो सही आंसर है married joint, option number B. अगला सवाल है, what is the value of electrical conductivity of aluminium conductor, यानी एल्यूमिनियम CONDUCTOR का इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी की वैल्यू क्या है। ऑप्शन नंबर ए है 61 मो पर मीटर, ऑप्शन नंबर बी है 56 मो पर मीटर, ऑप्शन नंबर सी है 28 मो पर मीटर, ऑप्शन नंबर डी है 35 मो पर मीटर। अब यहाँ पर जो एल्यूमिनियम CONDUCTOR, कौन सा एल्यूमिनियम CONDUCTOR, इसकी इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी होती है नॉर्मली 35 मो पर मीटर। इस वजह से इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी 35 मो पर मीटर। अगला सवाल है, what is the name of soldering method. इस SOLDERING मेथड का हमको नाम बताना है, इस इमेज में दिया गया। पहला ऑप्शन है option number A deep soldering, option number B है soldering gun, option number D C है soldering iron, option number D है SOLDERING विथ फ्लेम।
अब यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए जो है वो कौन सा है, डीप SOLDERING। डीप SOLDERING में क्या करते हैं, नॉर्मली जो बल्क प्रोडक्शन रहता है जहाँ पर, जहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक्स किट्स वगैरह का आप जहाँ पे हम नॉर्मली इस्तेमाल करते हैं, उसको SOLDERING करने के लिए क्या करते हैं, सोल्ड में डिप कर देते हैं, डुबा के निकालते हैं। यहाँ तो क्या दिख रहा है, नॉर्मल टाइप का गन दिख रहा है, क्या दिख रही है, गन दिख रही है। तो डीप SOLDERING यहाँ पर गलत ऑप्शन होगा। दूसरा ऑप्शन है SOLDERING गन, या ऑप्शन ये दिख रही है गन दिख रही है, तो ये, ये जो गन है इसलिए इस वजह से इस SOLDERING मेथड का नाम क्या होगा, SOLDERING गन। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number B soldering gun. अगला सवाल है what is the current rating factor for close axis current protection of cable, यानी क्लोज एक्सिस प्रोटेक्शन का करंट रेटिंग फैक्टर क्या होगा। Option number A 0.81, option number B है 0.92, ऑप्शन नंबर सी है 1.5, ऑप्शन नंबर डी है 1.23। अब जो क्लोज एक्सिस करंट प्रोटेक्शन है, क्लोज एक्सिस करंट प्रोटेक्शन हम जो भी रेटेड करंट है उसको मल्टीप्लाई करेंगे 1.23 टाइम्स, यानी ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का सही आंसर है। अगला सवाल है which cable laying method is use in generating station, यानी जनरेटिंग स्टेशन पे हम किस मेथड द्वारा अंडरग्राउंड केबल जमीन में डाला जाता है। ऑप्शन नंबर ए है racks in air, option number B है in ducts, option number C है along buildings, option number D है डायरेक्ट इन ग्राउंड। अब जनरेटिंग स्टेशन पे हम जो अंडरग्राउंड केबल डालते हैं वो वो डालते हैं उस, उस टाइम में हम रॉक्स इन एयर इस मेथड का इस्तेमाल करते हैं, यानी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा रॉक्स इन एयर। अगला सवाल है which type of soldering flux is use for soldering aluminium conductor, यानी एल्यूमिनियम CONDUCTOR को सोल्ड करने के लिए किस टाइप का फ्लक्स का इस्तेमाल किया जाता है। ऑप्शन नंबर ए कर और लाइट, ऑप्शन नंबर बी है टॉलॉय, ऑप्शन नंबर सी है zinc chloride, option number D है साल अमोनिया रोजिन। अब जब भी हम एल्यूमिनियम CONDUCTOR को अगर सोल्ड करेंगे तो वहां पर कार और लाइट इस फ्लक्स का हम इस्तेमाल करेंगे, यानी ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अगला सवाल है which method of soldering is use for quantity production and for tinning work, यानी लार्ज क्वांटिटी और टिनिंग वर्क के लिए कौन सी SOLDERING मेथड का हम इस्तेमाल करेंगे। ऑप्शन नंबर ए है soldering with flame, option number B है deep soldering, option number C है soldering with soldering iron, option number D है SOLDERING विथ SOLDERING गन। अब जब भी हम हमको यहाँ पे पहले तो क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन क्या किया गया हमको कि बल्क क्वांटिटी यानी क्वांटिटी प्रोडक्शन और टिनिंग वर्क के लिए कौन सी SOLDERING मेथड का हम इस्तेमाल करेंगे। अब जब ये बल्क क्वांटिटी और टिनिंग के लिए अगर हम क्या करेंगे SOLDERING करेंगे, तब हम वहां पर डीप इन SOLDERING का इस्तेमाल करेंगे। कौन सा, डीप इन SOLDERING, जिसके अंदर हम क्या करते हैं सोल्ड, जो भी मेटल को हमको सोल्ड करना है उसको क्या करते हैं हम SOLDERING मेटल के अंदर क्या करते हैं डीप करते हैं, डुबाकर बाहर निकालते हैं। अब इसलिए इस वजह से इसको क्या कहते हैं डीप SOLDERING मेथड का हम नाम देते हैं। इस वजह से इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number B deep soldering.
अगला सवाल है what is the effect of electric iron on neon lamp, यानी नियॉन लैंप में कौन से इलेक्ट्रिक परिणाम का इस्तेमाल किया जाता है। ऑप्शन नंबर ए है heating effect, option number B है gas ionization effect, option number C है chemical effect, option number D है मैग्नेटिक इफेक्ट। अब जब भी हम नियॉन लैंप की अगर बात करते हैं तो नियॉन लैंप पे गैस आयोनाइजेशन इफेक्ट का इस्तेमाल किया जाता है। कौन सा? Gas ionization effect. इस वजह से इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number B gas ionization effect. अगला सवाल है which electrical device is the coarse axis current protection, यानी कोर्स एक्सिस प्रोटेक्शन का एग्जाम्पल कौन सा डिवाइस है। Option number A cartridge fuse, option number B high rupturing capacity HRC fuse, option number C है मिनिएचर सर्किट ब्रेकर यानी एमसीबी, ऑप्शन नंबर डी है रिवायरेबल फ्यूज। अब रिवायरेबल फ्यूज ये जो है ये है main example of coarse axis current protection का। किसका? कोर्स एक्सिस करंट प्रोटेक्शन। और हमको ये बताना है कोर्स एक्सिस प्रोटेक्शन का एग्जाम्पल क्या है, कौन सा डिवाइस हम कोर्स एक्सिस प्रोटेक्शन में इस्तेमाल करेंगे। तो वहां पर कौन सा इस्तेमाल करेंगे हम? रिवायरेबल फ्यूज। अब कोर्स एक्सिस प्रोटेक्शन में क्या होता है, जब भी करंट रेटेड करंट से कितना 1.5 टाइम्स अगर ज्यादा होता है तब, तो इसमें कौन सा प्रोटेक्शन इस्तेमाल करते हैं हम? रिवायरेबल फ्यूज। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number D rewirable fuse. अगला सवाल है which type of joint is use for extending the length of copper in overhead line, यानी ओवरहेड लाइन में CONDUCTOR की लेंथ बढ़ाने के लिए कौन से जॉइंट का हम इस्तेमाल करेंगे। ऑप्शन नंबर ए है scaffold joints, option number B है aerial tap joint, option number C है western union joint, option number D है ब्रिटानिया स्ट्रेंथ जॉइंट। अब जब भी हम किसी ओवरहेड CONDUCTOR की लेंथ अगर इंक्रीज करना है ना, बढ़ाना है, तब हम वहां पर ब्रिटानिया स्ट्रेट जॉइंट का इस्तेमाल करेंगे। कौन सा? ब्रिटानिया स्ट्रेट जॉइंट। इस वजह से इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number D Britannia strength joint. अगला सवाल है what is the effect on molten solder due to repeated heating, यानी बार बार हीट करने की वजह से मेल्टन सोल्डर पे कौन सा परिणाम होगा। Option number A prevent sludge formation, option number B lead content reduce, option number C tin content reduce, option number D uneven flowing in joints. अब जब भी हम किसी मेटल को बार बार क्या करेंगे, मेल्ट करेंगे, उस वजह से उसकी अंदर के जो टीन कंटेंट है वो क्या हो जाएंगे, रिड्यूस हो जाएंगे। यानी बार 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 क्या करें, रिपीटेड मेल्टिंग की वजह से जो मेल्टन सोल्डर है उसके अंदर का जो टीन कंटेंट वो क्या हो जाएंगे, कंप्लीटली रिड्यूस होने लगेंगे। यानी इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number C tin content reduce.
अगला सवाल है, what is the purpose of serving layer in underground cable? यानी अंडरग्राउंड केबल में सर्विंग लेयर का क्या हेतु है और क्या इस्तेमाल है? Option number A protect the cable from moisture, option number B है protect the cable from mechanical injury, option number C है protect armouring from atmospheric condition, option number D है प्रोटेक्ट मेटालिक शीथ अगेंस्ट कोरोजन। अब जो सर्विंग है, सर्विंग क्या होता है, लास्ट पार्ट कहाँ पे, लास्ट लेयर में क्या होता है, अंडरग्राउंड केबल की लास्ट लेयर है, तो उसको हम क्या करते हैं, सर्विंग। और नॉर्मल जो सर्विंग रहता है, सर्विंग क्या करता है, अंडरग्राउंड को क्या करता है, केबल को प्रोटेक्ट करता है, मेनली आर्मोरिंग। कहा किसकी वजह से, एटमॉस्फेरिक कंडीशन से, किससे, ड्यू टू एटमॉस्फेरिक कंडीशन से उसको क्या करता है, प्रोटेक्ट करता है। इस वजह से इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा protect armouring from atmospheric condition, option number C. अगला सवाल है, which part of underground cable is protect the metallic sheath against corrosion? यानी अंडरग्राउंड केबल में मेटालिक शीथ को कोरोजन से बचाने के लिए कौन से लेयर का इस्तेमाल करते हैं? Option number A serving, option number B armouring, option number C beading, option number D none of the above. अब हम जब भी किसी अंडरग्राउंड केबल की मेटालिक शीथ को क्या करना है, प्रोटेक्ट करना है अगेंस्ट कहाँ से, मॉइस्चर से, तो हम उसके ऊपर एक लेयर प्रोवाइड करते हैं, जिस जो लेयर रहता है फैब्रिक मटेरियल का, क्या का फैब्रिक मटेरियल, जैसा हिसिन टेप, जूट और बहुत सारे फैब्रिक मटेरियल रहते हैं। उसके हम क्या करते हैं, एक लीड शीट के ऊपर एक लेयर बना देते हैं, जिसकी वजह से क्या करेंगे, उसको प्रोटेक्ट करेंगे अगेंस्ट कोरोजन, मॉइस्चर वगैरह से जो उसको प्रोटेक्ट करेंगे। और उस लेयर का नाम है बीडिंग। क्या नाम है उसका लेयर का नाम, बीडिंग। इस वजह से इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी बीडिंग।
तर विद्यार्थी मित्र हो, अशा प्रकारे आज आपण युनिट क्रमांक 4 कंडक्टर्स, इन्सुलेटर्स, JOINTS, SOLDERING व UG CABLE या चॅप्टरवरील काही महत्त्वपूर्ण MCQs पाहिले. पुढील व्हिडिओमध्ये आपण बेसिक इलेक्ट्रिकल्स या चॅप्टरवरील काही महत्त्वपूर्ण MCQs पाहणार आहोत. तेव्हा भेटूयात डे आफ्टर टुमारो एका नवीन माहितीसह. हा व्हिडिओ आवडल्यास लाईक करा, शेअर करा व आमच्या ivvponline या यूट्यूब चॅनलला सबस्क्राईब करा. बेल आयकॉनमधील ऑल नोटिफिकेशनला क्लिक करा, जेणेकरून नवनवीन व्हिडिओची माहिती आपणास मिळेल. धन्यवाद.